फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं BHEL के स्टॉक के बारे में। दोस्तों आज आपको देखने को मिला BHEL के शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट आती हुई देखने को मिली। स्टॉक यहाँ पे लगातार दोस्तों डाउन जाता गया एंड आपको देखने को मिलेगा स्टॉक के अंदर लगातार यहाँ पे आज सेलिंग प्रेशर क्रिएट आपको होता हुआ देखने को मिला। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में यही बात करेंगे कि BHEL के अंदर आपको करना क्या है, क्योंकि इतनी बड़ी जो गिरावट आई है इसके पीछे का कारण क्या है और सबसे बड़ी बात क्या है इस गिरावट का फ़ायदा उठाना है। क्या आपको करंट लेवल के आसपास बाइंग करके चलना है या फिर यहाँ से और गिरावट आपको आती हुई देखने को मिल सकती है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा दोस्तों। 21 सितंबर के target के ऊपर भी बात करेंगे और याद रखिएगा कंपनी की एजीएम भी ड्यू है, तो वो भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा, यहाँ पे क्या आपको करना है, कहाँ तक शेयर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स BHEL में दोस्तों आप आपको आज देखने को मिला शेयर पाँच परसेंट से ज़्यादा की गिरावट में यहाँ पे कामकाज करता हुआ देखने को मिला। 53.70 यहाँ पे दिखेगा, 54 रुपीज़ के ऊपर क्लोजिंग आ गई है, वो जो एडजस्टेड देखिए प्राइस निकल के आती है। बट इंपॉर्टेंट बात क्या है, स्टॉक के अंदर आज एक भारी गिरावट हमको आती हुई देखने को मिली। अगर आप देखेंगे अब तो स्टॉक यहाँ पर पिछले पाँच दिन में तीन परसेंट से ज़्यादा गिरता हुआ देखने को मिल चुका है, लेकिन आज एक मैसिव फॉल आपको देखने को मिला। फ्रेंड्स अभी मार्केट को अगर आप यहाँ पे देख रहे होंगे तो आपको एक आदत सी पड़ गई होगी कि बाज़ार के अंदर एक रोज़ आपको एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रही थी, सारे स्टॉक पार्टिसिपेट कर रहे थे, एक बहुत बढ़िया तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रही थी, लेकिन BHEL का स्टॉक आपको इतना बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिला। बट बाज़ार के अंदर फ्रेंड्स जो आज होता हुआ आपको देखने को मिला है ये काफ़ी क्रूशल है सारे स्टॉक्स को रिलेटेड। ऐसा नहीं है कि देखिए आज सिर्फ BHEL गिरा है, आज सारे शेयर्स गिरे हैं, सब शेयर के अंदर एक भारी बिकवाली आपको आती हुई देखने को मिली है। BHEL भी देखिए उस बिकवाली का यहाँ पे आपको BHEL को सामना करता हुआ देखने को मिला, गिरावट यहाँ पे आती हुई देखने को मिली। बट अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखिए बाज़ार के अंदर जो आज बिकवाली आई है ये साफ साफ एक संकेत है कि थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग बाज़ार में चलती हुई आपको देखने को मिलेगी। और आपको हर बार देखिए मैंने पिछले कई वीडियोज़ में कहा है, BHEL की बात नहीं कर रहा हूँ, जहाँ पे भी प्रॉफिट्स है उसको थोड़ा थोड़ा करके बुक करना चालू करिए। देखिए जिस पॉइंट पे बाज़ार है वहाँ पे गिरावट यहाँ पे आपको बनती हुई देखने को मिलेगी और गिरावट के लिए आपको हर बार तैयार रहना है, because गिरावट आपको आती देखना ज़रूरी क्यों है। याद रखिएगा जब तक अपने प्रॉफिट्स बुक नहीं होंगे तब तक देखिए यहाँ पे ऐसा ही आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा। याद रखिएगा फ्रेंड्स स्टॉक मार्केट में पैसा डालना ज़रूरी है, लेकिन याद रखिएगा उस पैसे को निकालना भी यानी अपने प्रॉफिट्स को बुक करना भी ज़रूरी है, वरना जहाँ पे आप बैठे रह जाएंगे वहाँ से गिरावट यहाँ पे बनती हुई देखने को मिल जाएगी। अब फ्रेंड्स BHEL को अगर आप देखेंगे तो आज काफ़ी तेज़ी से गिरावट आती हुई देखने को मिली। स्टॉक खुलता कहाँ पे, खुलता देखिए फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास है, लेकिन कोशिश कर रहा था बीच में ऊपर जाने की, बट एक बार भी देखिए आज पॉजिटिव जोन में जाता हुआ देखने को नहीं मिल पाया। और फिर दिन के देखिए निचतम स्तर पे आपको बिल्कुल लोएस्ट लेवल के आसपास BHEL ने आज क्लोजिंग दी।
लोवेस्ट लेवल था 53.60 और क्लोजिंग दी 53.70, क्लोजिंग आई 54.10 पे, लेकिन जो 330 पे प्राइस आई थी वो आई थी 53.70, दिन के लोवेस्ट पॉइंट पे स्टॉक बंद हुआ बिकॉज बाजार के अंदर फ्रेंड्स बिकवाली हावी आपको होती हुई देखने को मिली। और जब तक देखिए बाजार ऐसा रहेगा यहाँ पे गिरावट आपको बनती हुई देखने को मिलेगी और यहाँ पे और भी देखिए गिरावट बन सकती है बाजार में। बट स्पेशल बात करूँ BHEL की तो मुझे लगता है कि देखिए इतनी जो गिरावट यहाँ पे आज आपको देखने को मिली है ये एक सफिशिएंट प्रॉफिट बुकिंग हो चुकी है BHEL के अंदर। बिकॉज अगर आप देखेंगे लास्ट वन मंथ में तो स्टॉक में कोई तेज़ी तो आपको देखने को नहीं मिली, सिर्फ चार परसेंट बढ़ता हुआ देखने को मिला है। लास्ट सिक्स मंथ्स में तो अगर आप देखेंगे तो BHEL की हालत काफ़ी ख़राब दिखती है, सिर्फ two point eight seven percent बढ़ा हुआ है। और यहाँ पे अगर ईयर टू डेट देखेंगे तो ठीक है thirty eight point seven six returns, लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि BHEL में पहले भी ऐसी गिरावट यहाँ पे आती हुई देखने को मिली है। देखिए आपको पिछले एक साल का ही चार्ट दिखाऊंगा या फिर ईयर टू डेट का चार्ट देख लीजिए, यहाँ पे साफ साफ क्या देखने को मिला है। पहले इस जोन पे यहाँ पे अक्यूमुलेशन होता था, फिर यहाँ पे आपको कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला, फिर इन लेवल्स पे कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला, फिर एक बड़ी तेजी आई और फिर स्टॉक में आपको देखने को मिलेगा गिरावट बनती हुई देखने को मिली है। तो जिस जोन में दोस्तों BHEL अभी ट्रेड कर रहा है डेफिनेटली एक ऐसा जोन है जहाँ पे गिरावट भी बन रही है और जो लेवल्स है सिक्सटी रुपीज़ का उसको BHEL काट नहीं पा रहा है। हर बार 58 तक जाएगा, उसके बाद देखिए गिरावट बनती हुई आपको देखने को मिलती है। जो एक मच एक्सपेक्टेड ब्रेकआउट था वो BHEL में आता हुआ आपको देखने को नहीं मिला, जो डेफिनेटली थोड़ी सी निराशा की बात है बिकॉज यहाँ पे तेज़ी बन रही थी और तेज़ी करने का पूरा यहाँ पे मौका बन रहा था, लेकिन BHEL देखिए कर नहीं पाया। अब इसमें दो फैक्टर्स है। पहला फैक्टर तो क्या है कि लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक करना चालू किया है। दूसरा फैक्टर क्या है, बाजार के अंदर जो गिरावट आई है वो देखिए आपको बाजार ने जो गिरावट आज लाई है वो इंपोर्टेड गिरावट है, यानी जो यूएस मार्केट्स गिरते हुए देखने को मिले, इसके कारण दोस्तों यहाँ पे बाजार के अंदर गिरावट आती हुई देखने को मिली और BHEL का स्टॉक यहाँ पे फॉल करता हुआ देखने को मिला। लेकिन याद रखिएगा फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट इवेंट BHEL में आने वाला है और 23 तारीख यानी 23 तारीख को BHEL के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है बिकॉज कंपनी की इस दिन AGM annual general meeting आपको होती हुई देखने को मिलने वाली है। और पहला भी आपको कहा था कि एनुअल जनरल मीटिंग काफ़ी कुछ रास्ता तय करेगी BHEL का साठ रुपये के लेवल पे या फिर पचास रुपये के नीचे के लेवल पे, क्योंकि वो काफ़ी क्रूशल रहने वाला है। जिनको नहीं पता है दोस्तों, BHEL की एनुअल जनरल मीटिंग होने वाली 23 तारीख को। आज देखिए 20 तारीख हो गई है, सिर्फ तीन दिन बचे हैं। तीन दिन क्या मोस्टली दो दिन ही आपको बचते हुए देखने को मिलेंगे और तेईस तारीख को तो AGM है ही। काफ़ी इंपॉर्टेंट, जैसा कि आपको मैंने पहले भी कहा कि कंपनी की तरफ से काफ़ी कुछ बताया जाएगा कि यहाँ पे कंपनी को आगे लेके क्या इनके प्लान्स है, कितने ऑर्डर्स यहाँ पे है कंपनी के पास, क्या ऑर्डर पाइपलाइन है, कितना एग्जीक्यूशन आपको देखने को मिल सकता है ऑर्डर का, जो अभी हाल फिलहाल में ऑर्डर्स मिले उनकी क्या पोजीशन है। तो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। कंपनीज़ की क्या देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट निकल के आता है, जो अभी देखिए कंपनी के रिजल्ट आए थे, क्या ऑडिटर्स की डायरेक्टर्स की रिपोर्ट है, रीअपॉइंटमेंट देखिए आपको होता हुआ देखने को मिलने वाला है। पहले ही बता दिया गया है कि रीअपॉइंटमेंट होने वाला है दो जनों का।
और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे कंपनी क्या कुछ अनाउंस करती है शेयर होल्डर्स के लिए, क्या कुछ बड़ी बात निकल के आती है। डेफिनेटली कोई एक्सपेक्टेशंस तो इतने लगा के आप चलेंगे नहीं, बिकॉज कुछ भी यहाँ पे देखिए बढ़िया तो आपको होता हुआ देखने को नहीं मिलने वाला है। देखिए ना ही यहाँ पे कोई बोनस का इशू आने वाला है, ना ही कोई स्टॉक स्प्लिट का इशू आने वाला है, ना ही कोई डिविडेंड आता हुआ देखने को मिलेगा। बिकॉज डिविडेंड कैसे आएगा जब कंपनी देखिए लॉस बार बार शो कर रही है, और बोनस और स्प्लिट का तो देखिए सवाल उठता भी नहीं है यहाँ पे। तो बिल्कुल एक्सपेक्टेशंस तो ये नहीं है, बट हमारी एक्सपेक्टेशंस क्या रहेगी कि कंपनी आगे किस तरह करेगी। याद रखिएगा कंपनी की जो यहाँ पे कमेंट्री निकल के आएगी उसके ऊपर बाजार रिएक्ट करता हुआ देखने को मिलेगा, उसके ऊपर BHEL का स्टॉक रिएक्ट करता हुआ देखने को मिलेगा। कमेंट्री थोड़ी बहुत भी पॉजिटिव निकल के आती है तो आप मान के चलिए BHEL उस पर काफ़ी बढ़िया रिएक्शन देगा और स्टॉक तेज़ी करता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन अगर कमेंट्री में कुछ भी नेगेटिव निकल के आता है तो देखिए गिरावट बन सकती है। तो डेफिनेटली आपको अगर अभी तक आपने इस स्टॉक के अंदर बाइंग नहीं करी है, उनको बोल रहा हूँ जिन लोगों ने अभी तक इसके अंदर कोई भी पोजीशंस नहीं बनाई है, वेट करिए, देखिए कंपनी क्या कहती है अपनी एजीएम पे। कुछ अगर बढ़िया निकल के आता है तो डेफिनेटली यहाँ से तेज़ी बनेगी, फिर बाय करिएगा। लेकिन अगर कुछ ख़राब निकल के आता है तो डेफिनेटली आपके पास कोई स्टॉक है नहीं और आपको नीचे लेने का मौका मिलेगा। तो अब बात करते हैं जो आज गिरावट मिली है, क्या यहाँ पे फ़ायदा आपको उठाना चाहिए इस गिरावट का, क्या खरीदारी करनी चाहिए। सो फ्रेंड्स यहाँ से जो तेज़ी बन सकती है BHEL के अंदर, याद रखिएगा स्टॉक का सपोर्ट अब ज़रूरी आ चुका है, बिकॉज गिरावट जो आज हमको देखने को मिली है जिस लेवल पे आसपास BHEL है, डेफिनेटली वो इतने बड़े लेवल्स नहीं दिखते हैं, बिकॉज यहाँ से पचास रुपये काफ़ी ज़्यादा पास दिखता है और एजीएम भी आने वाली है तो काफ़ी कुछ न्यूज़ रिलेटेड चीज़ होती हुई देखने को मिलेगी। लेकिन मुझे लगता है कि जैसा पहले भी बाउंस बैक किया है, स्टॉक बाउंस बैक करेगा, तो डेफिनेटली करंट लेवल के आसपास बाय करके चलने की मेरी राय होगी। target रखें यहाँ से आप कल का जो देखिए मुझे लगता है कि यहाँ पे मार्केट में बाउंस बैक आना चाहिए, तो मार्केट में कल ये तेज़ी कर सकता है और पचपन रुपये छप्पन रुपये के लेवल्स आपको दिखा सकता है। जो स्टॉप लॉस दोस्तों आपको लगा के चलना है वो लगा के चलना है यहाँ पे करीबन फिफ्टी थ्री रुपीज़ का, फिफ्टी थ्री रुपीज़ का ऐसा लगा लीजिए। अगर इसके नीचे जाता है तो फिर सेल के बारे में सोचना है, अदरवाइज़ यहाँ पे जो आपके लेवल से बने रही है कोई दिक्कत की बात यहाँ पे ज़्यादा दिखती नहीं है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप्स आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर बढ़िया लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.